सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे zycin 200 mg suspension के बारे में। zycin ब्रांड नेम है, इसका जेनेरिक नेम या कंपोजिशन Azithromycin है। इसके प्रत्येक पाँच एम एल में Azithromycin 200 mg पाया जाता है। इस syrup को कैडिला फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो 30 एम एल के क्वांटिटी में एक सौ सात रुपया छिहत्तर पैसा की कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाता है। इस video के माध्यम से जानेंगे zycin 200 mg ready mix suspension का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए Kiya jata hai, कितनी मात्रा में दिया जाता है, kitne din tak दिया जाता है, इस syrup को पिलाने के बाद क्या-क्या dusprabhav हो सकता है, इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, zycin 200 mg ready mix suspension को खासकर बच्चों के लिए बनाया जाता है। Azithromycin का उपयोग कई प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए Kiya jata hai, जैसे बच्चों में होने वाला सामान्य सर्दी जुकाम के साथ होने वाले बुखार को ठीक करने के लिए इसका उपयोग Kiya jata hai. बच्चों में होने वाला गंभीर समस्या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के निमोनिया में जब बच्चे को काफ़ी सर्दी हो जाता है, कफ के अधिकता के वजह से सांस लेने में काफ़ी परेशानी होता है, सांस का आवाज़ प्रत्यक्ष रूप से सुनाई पड़ता है, पसलियाँ काफ़ी तेज़ी से चलने लगता है, बच्चों के छाती तथा सर में दर्द होता है जिससे बच्चा बेचैन हो जाता है, बच्चा काफ़ी रोते रहता है।
देखेगा नहीं।
इस समस्या को ठीक करने के लिए भी zycin 200 mg ready mix suspension का उपयोग करवाया जाता है। बच्चों के कान में होने वाला संक्रमण में जब बच्चे को कॉमन कोल्ड के वजह से या कान में पानी जाने से या अन्य कारण से कान बहने लगता है, कान में दर्द करते रहता है, इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर अन्य दवाइयों के साथ zycin 200 mg ready mix suspension को प्रिस्क्राइब करते हैं। बच्चों के आँखों में होने वाला संक्रमण को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा zycin 200 mg suspension ready mix को प्रिस्क्राइब करते हैं। जब बच्चों के आँखों में चोट लग जाने से या आँखों में किसी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के वजह से या कॉमन कोल्ड के वजह से आँखें लाल हो जाता है, आँखों से पीप युक्त उजला पदार्थ स्रावित होते रहता है, आँखों से पानी भी बहते रहता है, तब इस syrup को प्रिस्क्राइब Kiya jata hai.
बच्चों में होने वाला आंतरिक बुखार, टाइफाइड बुखार को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा अन्य दवाइयों के साथ zycin 200 mg suspension को प्रिस्क्राइब किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन में जब किसी बच्चे को ब्लड इन्फेक्शन के वजह से या किसी चोट के कारण या किसी प्रकार के जलने या कट जाने से घाव हो जाता है, इस तरह के समस्या को ठीक करने के लिए भी zycin 200 mg suspension का उपयोग करवाया जाता है। बच्चों में सर्जरी के बाद होने वाला इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा zycin 200 mg suspension को अन्य दवाइयों के साथ प्रिस्क्राइब करते हैं। अब जानेंगे zycin 200 mg ready mix suspension के डोजेज के बारे में। इस इस suspension को कैसे दिया जाना चाहिए, तो 10 से 12 mg पर केजी पर डे बराबर भागों में बांटकर या दिन में एक बार प्रतिदिन 3 से 5 दिन या आवश्यकता अनुसार उससे अधिक दिन दिया जाना चाहिए। दोस्तों, अब जानेंगे zycin 200 mg ready mix suspension के side effect के बारे में। इस syrup को पिलाने के बाद क्या-क्या dusprabhav हो सकता है। तो दोस्तों, zycin 200 mg ready mix suspension को पिलाने के बाद आपके बच्चे को उल्टी हो सकता है, दस्त लग सकता है, पेट में दर्द कर सकता है। किसी किसी बच्चे में कॉन्स्टिपेशन, कब्ज यानी लेटरिन नहीं होने की समस्या हो सकता है। ये इनकी कुछ साधारण side effect है। अगर इनमें से किसी भी प्रकार की परेशानी आपको दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिलें और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। दोस्तों, zycin 200 mg ready mix suspension के बारे में और किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।